हेलो दोस्तो दोस्तो आज की वीडियो स्पेसली इलेक्रिकल इंजीनियरिंग एंड इलेक्रोनिक्स इंजीनियरिंग वाले स्टुरेंट्स के लिए बहुत जादा यूसफुल है मेरी पिछली वीडियो में बहुत सारी student का कमेंट आ रहा था कि electrical branch related कोई course बताईए तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए एक नहीं बलकि 5 ऐसे free job oriented courses की जानकारी लेके आया हूँ जिसमें की सिखाई जाने वाली skill आज के समय में हर manufacturing industry की top most required skill है और ये सारी skill आप इन courses के थूरू सीख सकते हो साथ ही आपको इसका एक valuable certificate भी मिलेगा जिसका use करके आप किसी भी manufacturing industry में machine maintenance engineer, machine installation engineer, utility maintenance engineer, process maintenance engineer ऐसे बहुत सारे highly reputed job roles को अपनी technical study के बाद पा सकते हो तो अगर आप भी इस useful जानकारी को पाने के लिए interested हो then make sure video को add तक जरूर देखना तो चलिए video के main content को start करते हैं तो दोस्तो चलिए एक एक करके सभी courses के बारे में जानते हैं हमारे list में पहले number का course है introduction to electronic sensors basically इस course में आपको manufacturing industry या किसी भी industry में use होने वाले electronic sensors के बारे में उनके characters के बारे में कहां पे कौन सा sensors यूज होता है कौन सा sensor किस तरीके से काम करता है pressure sensor क्या होता है fiber optical sensor क्या होता है और भी अलग-अलग type के sensor से related information आपको इस पूरे course में बताया जाएगा देखो दोस्तो जब आप अपनी study complete करके industry में job के लिए जाओगे तो as a maintenance person या as a electrical engineer आपको day by day sensor से related बहुत सारी चीज़े मिलेंगी या sensors के उपर काम करने का बहुत मौका मिलेगा तो इसके लिए बहुत जुरूर है कि आपके पास sensor से related basic information पहले से होनी चाहिए ताकि आप अगर interview में पूछा जाए तो आप उसका correct answer करके job के लिए interview को crack कर सको तो इस course को आप free में enroll कर सकती हो ये course बहुत ही अच्छा है 5-star rating का course है और especially electrical and electronics branch के लिए बनाया गया है दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आप सब को एक बहुत useful जानकारी देना चाहूंगा अगर आपके current job में career growth नहीं हो रही है तो फिर आप एक certain time के बाद new job और better opportunity की तलास में job switch करने की तो जरूर सोचेंगे ही everyone wants to switch for the best पर बहुत पंगे होते हैं यार job switch करने में job ढूणने का tension, interview के preparation का tension and HR से negotiation की तो बात ही ना करो पर अगर मैं आपको बोलू कि आप ये सब tension से free हो सकते हो तो कैसे? direct app डाउनलोड करके यहाँ पर आप आसानी से अच्छी job ढूण सकते हो वो भी startup founders और CEOs के साथ direct chat करके और ये सब बिना किसी consultant के आपको कुछ नहीं करना पस description में दिये link पे जाना है वहाँ उस पे click करके app को install करना है उधर कुछ questions के answer देके अपनी profile बनानी है और उसके हिसाब से app का algorithm आपको recruiter से match करवा देगा और हाँ अगर आपको privacy का tension है तो आपकी कोई भी details बिना permission के recruiters को नहीं मिलेगी तो जल्दी से description box में दिये link पे click करके app को download करो और बिना किसी परेसानी के switch for the best on high rate तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो के main topic पे बढ़ते हैं दूसरे नंबर के course पे तो दूसरे नंबर का course है PLC programming का course PLC के बारे में सायद ही मुझे आपको बतानी की जरूवत है क्योंकि हर electrical and electronics branch वाले student को इसके importance के बारे में पता होता है PLC हर industry का एक बहुत important part होता है इंड़स्टी की ज्यादतर मशीने PLC programming के उपर ही काम करती है और अगर आपको PLC programming आ गई तो आपकी इस skill के demand हर industry में होगी और आपके लिए job के बहुत सारी opportunities बहुत सारी options खुलके आएंगे तो इस skill को सीखने के लिए यहाँ पे आपको PLC programming का एक free course मिल जाएगा जिसमें की आपको PLC programming के बारे में बताया जाएगा latches के बारे में timers के बारे में counters के बारे में अलग अलग softwares के बारे में HMI के बारे में कर ले यहाँ पे आपको दो free courses मिलेंगे जो की हिंदी में रहेंगे PLC programming का क्यूंकि इस से आपके बहुत सारे doubts के लिए हिंदी language में और इस course को समझना भी सभी students के लिए बहुत आसान रहेगा तो इन तीनो courses के base पे आप PLC के basic skills को सीख सकते हो जो की आपको fresher level पे PLC की field में job दिलवाने के लिए बहुत ही important होगा और बहुत ही useful भी होगा चलिए बढ़ते हैं तीसरे course की ओर तो हमारी list में तीसरा course है soldering electric component like an expert देखो दोस्तो soldering एक बहुत ही essential skills है जिसको सीखना जिसमें master करना बहुत ही आसान है बस जरूवत है तो आपको proper guidance और proper practice की इस course में आपको soldings related बहुत सारी useful जानकारी मिलेगी जिससे की आप practically इस चीज को अच्छे level पे करना सीख जाओगे ये एक ऐसी skill है जो की आपको daily life में तो काम आएगी ही साथ के साथ industry में आपको बहुत जादा इसका use मिलेगा बहुत सारी industry practical interview के दौरान solding skill को चेक करती है जहां पे आपको उनको solding करके दिखाना होता है तो ये skill सीखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और आप इस course से solding से related skills को बहुत ही अच्छे तरीके से कम समय में सीख सकते हो तो चलिए बढ़ते हैं चौथे नंबर के course की ओर चौथे नंबर का course है basic electrical drawing and testing equipment as an electrical engineer और electronics engineer आपको electrical drawings समझना या पढ़ना आना चाहिए साथ के साथ आपको बहुत सारे testing equipment जो कि industry में use होते हैं बहुत सारे equipment होते हैं जिनके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और इस course में आपको basically यह सारी चीजे बताए जाएंगी जिसमें की layout, drafting lines, electrical symbols बहुत type symbols आपको electrical drawings में मिलेंगे जिनको समझना पढ़ेगा आपको जिसके बेस पे आप wiring कर सकते हो और यह सारी चीजे समझना तभी possible है जब आपको इसकी basic knowledge होगी तो इस course में आपको electrical drawings related basic knowledge प्रवाइड की जाएगी साथ ही testing equipment की बात करें तो एक electrical या electronics engineer को हर testing equipment की knowledge होनी चीए जो भी industry में use होती है तो चलिए बढ़ते हैं पांचवे नंबर कोर्स की ओर तो पांचवे नंबर का कोर्स है HVAC का कोर्स दोस्तों basically HVAC का मतलब होता है heating ventilation and air conditioning आज की समय में residential complex बढ़ रहे है commercial complex बढ़ रहे है industry की संख्या बढ़ रही है जिसकी वज़े से HVAC की demand बहुत ही ज़्यादा बूम पे है इस technology में हम किसी particular area के temperature को maintain करने के लिए technology का use करते है और वो technology HVAC technology होती है अगर आप इस related skills को सीख लोगे तो आज के समय में इस skill की demand काफी ज़्यादा है क्योंकि आज के समय में temperature maintain करना एक बहुत ही बड़ा challenge बन चुका है industries के लिए भी और आम आदमी के लिए भी जहां पे उनके लिए HVAC technology ही काम में आती है अगर आपको HVAC के term को और भी deeply समझना है तो मैंने इस पे एक dedicated video बनाया हुआ है आप इस video को जरूर चेक करे अगर आप HVAC के field में जाना चाहती हो तो यहां पे आपको learn1 की तरफ से HVAC का एक free course भी मिलेगा उस course का link मैं आपको video के description में भी दे दूँगा तो आप इस video के बाद HVAC वाले dedicated video को जरूर चेक आउट करो तो दोस्तो यह थे वो 5 courses यह सभी courses मैंने आपको allision.com website से बताएं वैसे तो सभी courses का link आपको video के description में मिल जाएगा आप directly उस link पे क्लिक करके सभी courses को free में enroll कर सकते हो enroll करने का process बहुत ही simple है link पे क्लिक करो course के dashboard पे आओ और directly आप sign up करके enroll कर सकते हो बट बात certificate की जहां आती है तो आपको कुछ इस तरीके का sample certificate देखने को मिलेगा जब आप course complete कर लोगे ये certificate paid है बट इसको अगर आपको free में लेना है तो यहां पे allision की तरफ से एक referral program है जिसमें की अगर आप इनके courses को अपने friends में share करते हो अगर आपके 3 friends ने यहां से किसी भी course को complete कर लिया तो आप एक free digital certificate पालोगे जिस भी course का आप चाहते हो और अगर 25 friends ने आपके refer किये हुए link से यहां के courses को enroll करके complete किया तो आप इनका digital diploma certificate पा सकते हो ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरा ये वीडियो देखो इसमें मैंने deeply बताया है कि कैसे आप यहां पे courses को enroll करोगे कैसे account बनाओगे और कैसे certificate लेना है तो दोस्तो यह थी पूरी जानकारी मेरे पास और भी बहुत सारे useful courses की जानकारी अविलेबल है अगर आपको ऐसे और भी courses के बारे में जानकारी चाहिए तो आप comment में yes लिके अपना interest जरूर सो करें मैं जल्द ही आपके लिए वीडियो ले आऊँगा और ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको like करके दोस्तों के साथ share करें हमारे चैनल को subscribe करें और टेलिग्राम चैनल को भी subscribe कर ले for regular update और सबसे ज़रूरी चीज अगर आप भी अपने current job से new job में switch करना चाहते हो तो हाइरेक्ट को download करना ना भूले यहाँ पे 60,000 से भी ज़्यादा startup के founder and CEO के साथ चैट कर सकते हैं link description में है so go try हाइरेक्ट and switch for the best मिलते हैं अगले useful वीडियो में तब तक के लिए thank you